अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहसिन रज़ा और आप लोग देख रहे हैं virtual student support services YouTube channel. दोस्तों, आपको राइट साइड में एक और भी लोगो नज़र आ रहा होगा जो मेरे दूसरे channel twenty four hour seven teachers online का है। दोस्तों, इस चैनल के ऊपर मैंने आप लोगों के लिए जो आपके मुश्किल सब्जेक्ट्स हैं, चाहे वो मैनेजमेंट साइंसेस से रिलेटेड हैं, चाहे वो कंप्यूटर साइंसेस से रिलेटेड हैं, उसमें आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, उसमें आपका इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग है, इंट्रोडक्शन टू प्रोग्रामिंग है, और भी डिफरेंट कई बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जो आपके मुश्किल हैं, उनके लेक्चर्स रिकॉर्ड करके रखे हैं। तो मेरी आप सब दोस्तों से यही गुजारिश है कि जैसे आपने मुझे virtual student support services YouTube channel में प्रमोट किया है, उस पर भी प्रमोट करें। उस चैनल का जो यू आर एल है वो मैंने इस वीडियो के एंड में भी डाल दिया है और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है, W W W dot YouTube dot com slash teachers online for you. आप उस चैनल पे जाइए, अपने जो मेरी वीडियोस वहाँ पे दी गई हैं उनसे फ़ायदा उठाइए और सीखिए। दोस्तों, आज की ये जो मेरी वीडियो है वो <clears throat> M G T four zero two cost and management accounting के जो हमारी असाइनमेंट नंबर वन आई हुई है उससे रिलेटेड है। तो चलिए हम लोग अपनी असाइनमेंट करते हैं और देखते हैं कि इस असाइनमेंट की रिक्वायरमेंट क्या है। दोस्तों, <clears throat> इसमें हमें केस दिया गया है, A B C is a manufacturing concern of leather products. Management manufactured five hundred leather bags to fill an order by incurring following cost. एक कंपनी है जिसने पाँच सौ लेदर के बैग्स बनाए हैं और उनकी कॉस्ट ये है। Following information has been extract the books of company to prepare the material ledger card for the month of December. और उस कंपनी की जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं वहां से ये इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट की गई है। हमने क्या करना है, यहाँ पे दिसंबर फर्स्ट है, कंपनी हैड पंद्रह सौ K G material at R F दस पर केजी, कि उनके पास पंद्रह सौ के जी मटेरियल अवेलेबल है और उसकी जो एक केजी की कॉस्ट है वो दस है। उसके बाद चार दिसंबर परचेज मटेरियल ऑफ दो हज़ार के जी आर एफ ग्यारह पर केजी, कि उन्होंने चार दिसंबर को दो हज़ार के जी मटेरियल और परचेज किया है और उसकी जो कॉस्ट है पर केजी वो ग्यारह रुपये है। उसके बाद तेरह दिसंबर इशूड पच्चीस सौ के जी मटेरियल, उन्होंने पच्चीस सौ मटेरियल जो है वो इशू कर दिया फॉर work in process. उसके बाद दिसंबर उन्नीस परचेज मटेरियल ऑफ पाँच सौ के जी, उन्होंने पाँच सौ के जी और <clears throat> खरीद किया है आर एफ बारह पर के जी।
और दिसंबर उनतीस इशूड नौ सौ के जी मटेरियल और उन्होंने नौ सौ के जी मटेरियल इशू किया। ये तो है इंफॉर्मेशन। एडिशनल कुछ हमें इंफॉर्मेशन दी गई है, direct labour cost incurred during the period R S पचास हज़ार, factory overhead applied rate R S पचास पर direct labor और एंड direct labor our जो हैं वो आठ सौ हैं हमारे। Ending inventory of finish goods and work in process दस हज़ार एंड पंद्रह हज़ार respectively. There was no beginning inventory in the finished goods and work in process. Work in process और finished goods की जो है वो ओपनिंग नहीं है। हमने क्या करना है, हमें दो रिक्वायरमेंट दी गई है इस असाइनमेंट की। हमने जो है prepare material ledger card by using the FIFO inventory valuation method. हमने FIFO के तरह तहत, मतलब फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो चीज़ पहले आई है हमने पहले इशू करनी है, उसके तहत परपेचुअल इन्वेंट्री सिस्टम, परपेचुअल हमने वो लेजर कार्ड बनाना है। और सेकंड हमने क्या करना है, prepare cost of good sold statement for the month of December, और हमने cost of good sold statement बनानी है दिसंबर की। ये हैं दोस्तों हमारी इस असाइनमेंट की रिक्वायरमेंट। तो चलिए अब हम लोग अपने इस असाइनमेंट के Solution की तरफ चलते हैं और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता जाऊंगा कि आपने जो है Material Ledger Card कैसे बनाना है और उसके बाद आपने cost of good sold statement कैसे बनानी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं material ledger card by using FIFO method के आपने वो कैसे बनाना है। इसमें देखें हमने जो है सबसे पहले डेट डाल दिया, फिर रिसिप्ट्स डाल दिए, फिर इश्यू और फिर वैल्यू ऑफ स्टॉक। अब नेक्स्ट जो है वो यूनिट रेट और टोटल रिसिप्ट्स के नीचे भी आ गए, इशू के नीचे भी आ गए और वैल्यू ऑफ स्टॉक के नीचे भी आ गए। अब हम बारी बारी एक एक ट्रांजैक्शन को देखते जाएंगे और उसकी एंट्री मैं आप लोगों को करके दिखाता चला जाऊंगा। अब जो हमारी पहली एंट्री है वो है फर्स्ट दिसंबर की और कंपनी के पास जो पंद्रह सौ के जी मटेरियल अवेलेबल है दस रुपये पर के जी के हिसाब से। तो यकम दिसंबर हमने डेट लिखी, यहाँ पे पंद्रह सौ यूनिट लिखे रिसिप्ट्स वाली साइड पे दस के जी और पंद्रह हज़ार टोटल बन गया और वैल्यू ऑफ स्टॉक जो है वो हमारे पास पंद्रह सौ और दस रेट है और पंद्रह हज़ार टोटल इसकी कॉस्ट बन गई। ये तो है हमारी फर्स्ट ट्रांजैक्शन। अब हमारी बारी आ जाती है सेकंड ट्रांजैक्शन की, वो है हमारे पास परचेज मटेरियल ऑफ दो हज़ार के जी उसकी जो पर केजी कॉस्ट है वो ग्यारह है। तो ये हमने जो है परचेज वाली साइड, हमने रिसिप्ट्स वाली साइड पे चार दिसंबर डेट डाली, उसके बाद दो हज़ार यूनिट रिसिप्ट्स वाली साइड पे डाले, बाईस हज़ार उनकी टोटल कॉस्ट बन गई। और इसी तरह जो है हम लोगों ने वैल्यू ऑफ स्टॉक जो है वो लिखनी है, तो वो हमारी वैल्यू ऑफ स्टॉक जो है वो पंद्रह सौ दस रुपये के हिसाब से, और फिर हमारे दो हज़ार जो है वो ग्यारह के हिसाब से, तो हमारी जो टोटल वैल्यू बनती है वो हमारी बन जाती है सैंतीस हज़ार, क्योंकि पंद्रह हज़ार और जमा हमने किया है इसके अंदर बाईस हज़ार, तो टोटल सैंतीस हज़ार बन गया। अब हमारी थर्ड ट्रांजैक्शन आ जाती है। थर्ड ट्रांजैक्शन देखें इशू किया है, पच्चीस सौ यूनिट इशू हुए हैं। अब देखें हमारे पास ये वाला स्टॉक अवेलेबल है कि पंद्रह सौ पहले वाले पड़े हैं, दो हज़ार बाद में आके। अब हमने फाइफो मेथड यूज करना है, जिसमें ये है कि आपके पास जो पहले हैं, अब पहले हमारे पास पंद्रह सौ हैं, तो उसमें से हमने जो है पच्चीस सौ इशू करना है। पंद्रह सौ वो इशू करेंगे और एक हज़ार जो यूनिट है वो हम दो हज़ार में से इशू करेंगे। तो यहाँ पे तेरह दिसंबर हमने डेट डाली, देखिए पंद्रह सौ यूनिट हमने वो इशू कर दिया, पंद्रह हज़ार इसकी कॉस्ट हो गई दस वाला। उसके बाद एक हज़ार जो है वो हमने ग्यारह वाला इशू कर दिया, ग्यारह हज़ार उसकी कॉस्ट हो गई। अब जो हमारे पास बैलेंस बचा है या वैल्यू ऑफ स्टॉक है, तो देखिए एक हज़ार यूनिट बच गए ग्यारह वाले और ग्यारह हज़ार उनकी कॉस्ट आ गई, तो टोटल वैल्यू ऑफ जो स्टॉक है वो हमारे पास ग्यारह हज़ार की। इसके बाद हमारे पास जो है नेक्स्ट दिसंबर उन्नीस हमने फिर मटेरियल परचेज किया पाँच सौ के जी बारह के हिसाब से, वो हम रिसिप्ट्स वाली साइड पर डालेंगे। उन्नीस डेट डाली, इसके बाद यूनिट डाले पाँच सौ बारह के हिसाब से छः हज़ार के, और इसी तरह देखें हमारे पास एक हज़ार जो है वो पहले वाला पड़ा है, ग्यारह के हिसाब से ग्यारह हज़ार की कॉस्ट हो गई। फिर पाँच सौ और आ गए और उसमें हमने बारह की कॉस्ट छः हज़ार के, तो टोटल जो वैल्यू है वो हमारे पास सत्रह हज़ार आ गई। इसके बाद दोस्तों हमारे पास जो अगली ट्रांजैक्शन है वो है इशू नौ सौ यूनिट। अब हमने जो नौ सौ के जी मटेरियल इशू किया है वो इशू वाली साइड पे देखें हमने उनतीस दिसंबर जो है वो डेट डाली, उसके बाद जो है नौ सौ यूनिट हमने डाले, उसके बाद ग्यारह उसका रेट है क्योंकि हमारे पास पहले जो है वो ग्यारह वाले पड़े हैं, तो नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड उनकी कॉस्ट हो गई। तो हमारे पास जो बाकी बच गए वो एक सौ बच गए ग्यारह के हिसाब से, ग्यारह सौ उनकी कॉस्ट हो गई, पाँच सौ जो है वो बारह वाले हैं, छः हज़ार उनकी हो गई, तो हमारे पास जो टोटल वैल्यू है और सात हज़ार एक सौ बचती है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है हमारा जो है Material Ledger Card बन जाता है by using the FIFO method, जो हम जिसमें हमने करना ये होता है कि जो चीज़ पहले आई है वो हमने सबसे पहले इशू करनी होती है या जारी करनी होती है फॉर the next process, जिसको हम work in process या finished goods वगैरह कहते हैं। तो इस तरीके से आपने Material Ledger Card बनाना। अब बारी आ जाती है हमारी दूसरी रिक्वायरमेंट की। अब दूसरी जो रिक्वायरमेंट है फॉर this assignment वो है prepare the cost of good sold statement, कि आपने कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड, अब देखें एक चीज ये जो ऊपर आपको लिखी हुई नजर आ रही है with the help of these, हमने जो है बनाई अपनी वो Material Ledger Card. अब हमारे जो नीचे इंफॉर्मेशन दी गई है एडिशनल, जिसमें हमारे पास direct labor कॉस्ट है, उसमें फैक्ट्री ओवरहेड है, उसमें हमारे पास work in process और finished goods की जो है वो एंडिंग इन्वेंट्री है। हमने with the help of these additional information हमने वो कास्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बनानी। अब कास्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बनाने के लिए हम सबसे पहले ओपनिंग रॉ मटेरियल वो हमारे पास देखें, सबसे जो पहले यूनिट पड़े थे वो पंद्रह हज़ार के थे, क्योंकि पंद्रह वाले पंद्रह वाली दस उसकी कॉस्ट थी और जो है एक सौ पचास यूनिट वो थे हमारे पास पंद्रह सौ यूनिट, तो टोटल हमारे पास पंद्रह हज़ार बन गए। उसके बाद हमने परचेजेज काउंट की, हमारी जितनी भी उसके अंदर परचेजेज हैं वो है अट्ठाईस हज़ार की। उसके बाद उसके बाद क्लोजिंग स्टॉक मटेरियल हमारे पास आपको पता है कि सात हज़ार एक सौ का एंड में बैलेंस बचा था, तो वो हमारा क्लोजिंग स्टॉक। उसके बाद ये तो हो गया material. Cost of material consumed जो है वो पैंतीस हज़ार नौ सौ आ गई। उसके बाद हमारे पास लेबर लेबर जो है वो हमें दी गई है, इसके अंदर पचास हज़ार है, वो हमने पचास हज़ार लिखी, तो ये टोटल जो है प्राइम कॉस्ट हमारे पास पिचासी हज़ार नौ सौ बन गए। उसके बाद एफ एच फैक्ट्री ओवरहेड देखें, फैक्ट्री ओवरहेड का रेट दिया गया पचास रुपये पर आवर और हमारे जो घंटे हैं वो आठ सौ हैं, तो आठ सौ को, को जब हम पचास हज़ार अब देंगे तो वो तो टोटल चालीस हज़ार बनेगा, तो foh जो है वो हमारे चालीस हज़ार हो गए। इसके साथ हमारी जो टोटल फैक्ट्री कॉस्ट है वो है एक लाख पच्चीस हज़ार नौ सौ। इसके बाद बात आ जाती है क्लोजिंग work in process, वो हमने माइनस करना है पंद्रह हज़ार, तो हमारे पास जो कास्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर है वो है एक लाख दस हज़ार नौ सौ। इसमें से हमने दस हज़ार finished goods वाला भी माइनस करना है, तो हमारे पास जो total cost of good sold की वैल्यू बनती है वो है एक लाख नौ सौ। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी जो है cost of good sold statement भी बन जाती है। मुझे उम्मीद है आप लोगों को Material Ledger Card भी समझ आ गया होगा by using the FIFO method, first in first out, के उसमें जो सबसे पहले मटेरियल आता है वो हम सबसे पहले इशू करते हैं। उसके बाद मैंने आपको कास्ट ऑफ गुड सोल्ड बनानी सिखाई, ये भी आ गई होगी, जिसमें हमने मटेरियल लेबर foh को जमा किया और फिर माइनस किया work in process क्लोजिंग को और फिनिश गुड क्लोजिंग को। इसके साथ ही हमारी जो है cost of good sold statement तैयार हो गई। दोस्तों मुझे उम्मीद है आप मेरी वीडियो से सीख रहे होंगे। अगर आप यकीनन सीख रहे हैं तो आप मेरे दूसरे channel W W W dot YouTube dot com slash teachers online for you पे जाइए, वहाँ पे आपको C S one zero one, M G T one zero one, M G T two zero one, C S two zero one, H T M L, Java, Office और बहुत सारे लेक्चर्स वहाँ पे आपके लिए अवेलेबल हैं। आप जाइए, उनसे भी फ़ायदा उठाइए और जैसे आप मुझे इस चैनल के अंदर प्रमोट कर रहे हैं वहाँ पे भी प्रमोट कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को देखिए ताकि मैं और अच्छी वीडियोस बनाता रहूँ और अपना फीडबैक दीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। दोस्तों मुझे अगली किसी एक आने वाली वीडियो तक जिसमें हम किसी असाइनमेंट के Solution पे या जीडीपी के Solution पे बात करेंगे, उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you very much दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।